नमस्कार मैं हूँ आपके संगनित्यम मंत्र यंतंत्रवास्तों के विशेश कास्त के साथ गुप नवरात्री और समान नवरात्री में क्या है अंतर गुप नवरात्री का धार्मिक महत्व क्या है गुप्त नवरात्री में आपको किस तरह से पूजा और साथना करना चाहिए ताकि जीवन की हर मुश्किल दूर हो जाए चाहे धन की कमी हो बेपार नहीं चल रहा हो स्वास की समस्या हो चाहे कोई खास मनोकामना पुर्ण करना हो तो गुप्त नवरात्री में क्या खास उपा उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपको उसका फल अवस मिलता है गुप्त नवरातरी में आपको क्या करना है ताकि आपकी हर तकलीफ दूर हो जाए हम आपको एक एक करके बताएंगे कि गुप्त नवरातरी में क्या करना है आपको क्या खास उपाय करना है साथ ही गुप्त नवरात्री और समान नवरात्री मंतर ये चीज़ भी आपको हम समझाएंगे। तो बने रही हमारे साथ हम आपको बताएंगे गुप्त नवरात्री में क्या अवस्ट करें ताकि आपकी जिंगी की हर तकलीफ दूर हो जाए। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे च ज्यानिक महत्व क्या है नवरात्री साल में चार बार मनाई जाती है हम दो नवरात्री को बहुत अच्छे तरह से जानते हैं जिसको हम समान नवरात्री भी कहते हैं इसमें एक है बासंतिक नवरात्री और दूसरा है सार्द्य नवरात्री इसके अलावा साल में दो बार जो लगवग अक्टूबर मंथ में परती है जो ज्यादा परसिद है और ज्यादा लोग इसी का पालन करते हैं इसी को जानते हैं इसके अलावा माक के महिने में यानि जनवरी के महिने में और आसाड के महिने में लगवग जून जुलाई के महिने में गुप नवरात्री भी मन ज़ंदा हम्हत होता है, अगर आप इसका साही धंग से आप इस्तिमाल करते हैं सही धंग से गुप्त नवरातरी में पूजा पाढ़ करते हैं, तो निश्चित रूप से आपकी हर कामना हर मनुकामना होती है अब यह जानते हैं सामान ौर不起 में क्या भी करते हैं जबकि गुप्त नवरात्री में जादा तर तंत साधना की जाती है गुप्त नवरात्री में तांत्रिक पूजा जादा होता है गुप्त नवरात्री का जादा परचार परसार नहीं किया दाता है इसको बहुत ही जादा गुप्त रखा दाता है गुप्त नवरात गुप्त नवरात्री में तंत साधना करके या समान साधना करके सकती प्राप्त की जाती है और बाधाओं के नास के लिए बरधान मांगा जाता है। आपकी साधना, पूजा, तपस्या जितनी गोपनिय होगा उसका प्रभाव, उसके परिणाम आपके जीवन में उतने ही उतने ही अच्छे होंगे। अपने आहार को सुद रखे, निश्चित रूप से गुप्त नवरात्री की पूजा आपको फल परदान करेगी। इसलिए गुप्त नवरात्री में दो बातों का ध्यान आपवस रखे। पहली चीज, अपनी साधना को हमेशा गोप्नी रखे, इसका परचार परसार न करें। किसी से न बोले कि आप क्या कर रहे हैं। इसको गोप्नी रखना बहुत ही ज़्यादा महत्पुन है। दूसरा, साधना अगर रात के समय आप करेंगे तो इसके परभाव आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सुब होंगे। रात को 11 से एक बज़े के बीच में अगर आपकी कोई मनोकामना है, धन की प्राप्ति करनी है, कोई भी मंत्र की साधना करना है, मंत्र की सिध्धी करनी है तो आपको रात के समय में ही इसे करना जादा उचीद और जादा अच्छा होगा। अब जो सबसे महत्पुन बात है गुप नवरात्री में आपको क्या पूजा और क्या साथना करना चाहिए दखिए सबसे पहले गुप नवरात्री में जब भी आप मादुरुगा की पूजा करते हैं साथना करते हैं तो उसमें एक मंत्र का जाप आपको रोज करना चाहिए य यहि सवभाग्यम, आरोग्यम देही मेप्रम शुखं, उपम देही जयम देही यसो देही दुसो जही यह मंत्र बहुत ही सक्ति-साली है और यह मंत्र दुरुगा सप्पति का लिया गया है जो की अक तांत्रिक पुस्तक है जब भी आप मादुरगा की उपासना करते हैं भगवती की साथना करते हैं तो उस उपासना की सबसे ज़्यादा सक्तिसाली मंत्र है ये और इस मंत्र में वो सभी चीजें मांगी गई है उन सभी चीजों की कामना की गई है जिससे आपका जीबन बहुत ज़्यादा सुखी हो इस मंत्र के माध्यम से देवी दुर्गा से सोभाग मंगा गया है आरोग मंगा गया है सुख मंगा गया है रूप बीजय और यस मंगा गया है और यह भी कहा गया है कि जो मन की बुरा बिचार है वो भी दूर हो जाए और मन की जो कटूता है वो भी दूर हो सके इसलिए आपक तो कम से कम आप इसका 27 बार भी जब करें, निश्चित रूप से आपको इससे फल की प्राप्ति होगी, और सारे जो भी सुक्षी प्राप्ति आप चाहते हैं, जीवन को सुक्षी करना चाहते हैं, इस मंत्र के जाप से आपका जीवन निश्चित रूप से सुक्षी हो जाता ह गुप्त नवरात्री में मा दुर्गा की पूजा दो बीधी से की जाती है पहला बीधी है तंद्र की बीधी और दूसरा है समान बीधी जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है गुप्त नवरात्री में ज्यादा तर तंद्र की पूजा की जाती है गुप्त नवरात्री में भी कलस के अस्थापना की जाती है बिल्कुल वैसे ही कलस के अस्थापना कर सकते हैं जैसे कि आप समान नवरात्री में करते हैं चैत्र या वासंतिक नवरात्री में करते हैं उसी तरह से आप गुप्त नवरात्री में भी कलस के अस्थापना कर सकते ह अगर आपने कलस के अस्थापना की है तो दोनों समय आपको मंत्र का जाप करना चाहिए दोनों समय दुर्गा चलिशा या दुर्गा सबस्ति का पाट करना चाहिए या आपके लिए बहुत अच्छा होगा अगर आपने कलस के अस्थापना की है तो तो एक दीपक अखन रूप से जलता रहना चाहिए, इसके साथ दोनों समय पूजा उपासना की जाएगी, दोनों ही समय मा दुरगा की आरती भी की जाएगी, इस बात का ध्यान रखे, अगर आपने घर में कलस्ट का स्थापना की है, तो इसका ध्यान आपको निश्चित रू करना है, जैसे आप रात को एक गारा से एक बज़ा की बीच में कोई साथना करते हैं, तो उस समय भी आपको ये चीज अवस करना है, सबसे सरल और उत्तम भोग होगा, लौंग और बतासे का भोग, मा देवी को लौंग और बतासा रपित करना बहुत ही ज़्यादा इसलिए देवी को लौंग और बतासा हर दीन अवसी अरपित करें, ये काफी ज़्यादा आपके लिए सुभ होगा, गुपन वरातरी में हो या कोई अन अवरातरी में भी आप लौंग बतासा देवी को अवसी अरपित करें, माता की पुजा में उनको लाल फुल अवसी अर आपके लिए पीला फूल भी आप अर्पित कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि यह सक्ति के उपासना है, तंत्र की पूजा है, इसलिए लाल फूल अर्पित करके पूजा करना आपके लिए सबसे ज़्यादा सुभ रहेगा। मादुर्गा की पूजा में मदार और तुलसी का परयोग आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, पूरे नो दीन अपना खान पान और अपना अहार सात्विक रखे तभी आपको पूजा का फल मिलेगा, अगर आपका अहार सात्वि किसी चिस की पूर्ति करना चाहते हैं, तो रात के समय आप लाल बस पहन करके, एकडारा से एक के बीच में आप देवी की तंत्र साधना भी कर सकते हैं, लेकिन तंत्र साधना वहीं लोग करेंगे जिनको उनके गुरू ने कोई आदिस दिया हो, या जिनके पास गुरू की स रखती हो, या जिनको गुरू का निर्देशन प्राप्त हो, किताब पढ़के उल्टे सीधे तरीके से तंत्र का परयोग मत करें, वरना आप किसी मुश्किल में भी आ सकते हैं, अगर आप तंत्र साधना नहीं जानते हैं, या किसी गुरू ने आपको कोई तंत्र साधना न करें, कोई गुरू ने आपको आदिश दिया है, उसने दिक्षा दिया है, तब आप तंत्र साधना कर सकते हैं, गुप नवरातरी के बारे में एक बात जान लीजिए, इसमें सारे नियम व्यसे ही है, सारी चीजे व्यसे ही है, जैसे की समान नवरातरी में होती है, लेकिन इ आपके गुरु ने गाइड किया है, जो तंत के उपासना है, जो सक्ति तंत के उपासना है, अगर आपके गुरु ने आपको दी है, तो आप इस गुप नवरात्री में उस साथना को कर सकते हैं, चाहे वह दस महा बीद्या के उपासना हो, चाहे देवी, राज, राजसरुई क को पासना हो या मा काली को पासना हो दस महा बीद्या के उपासना करने के लिए भी गुप नवरात्री का समय बहुत ही ज्यादा अनुकुल होता है इसलिए अगर आप तांत्रिक साथना करना चाहते हैं तो आपके उपर कोई ने कोई गुरु अबस होना चाहिए बिना गुरु गुप नवरात्री में कर सकते हैं ये भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होगा दुर्गा सबस्ती तंत्र की एक पुस्तक है जिसके अंदर मारन, मोहन, उच्चाटन, अस्तंभन, विद्योषन सारी सक्तियां पाई जाती है अगर आपको कोई बिशेश सक्ति प्राप्त करनी हो तो दुर्गा सबस्ती का बीधी बिधान से आप पाठ कर सकते हैं आपको गुप नवरात्री में अगर इसका पाठ करते हैं तिससे आपको लाब अबस मिलेगा अब हम आपको ये बताते हैं कि गुप नवरात्री में आपको कौन सा विश्यस प्रयोग करना चाहिए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि अगर आपको रोजगार की प्राप्ति करनी है बेवसाय जल्दी सुरू हो जाए या आपको बढ़िया नोकरी मिल जाए तो इसके लिए आपको क्या उपाय करना चाहिए देखिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी बेवसाय अच्छी चले उसकी सुरुवात हो जाए रोजगार की प्राप्ति हो जाए नोकरी की वेवस्था हो जाए तो गुप नवरात्री में किसी भी रात को एक गारा से एक के बीच में देवी के सामने घी का दीपक जला लें अब नो बतासे ले लें हर बतासे पर दो लोंग रखें लोंग टूटी हुई नहीं होनी चाहिए इसका आपको ध्यान रखना है अब सारे बतासे एक एक करके देवी के चर्णों में रपित करें हर बतासे के साथ कहिए ओम दुम दुर्गाय नमा यह का कर नौ बता से लोंग सहित देवी को रपित कर दें इसके बाद ओम दुम दुर्गाय नमा मंत्र का जितना जादा जाप कर सके उतना जाप करें एक माला दो माला एगारा माला एकिस माला जितनी आपकी सामर्थ है उतना जाप करक सकते हैं नवरात्री में किसी भी रात को यह पर्योग करना आपके लिए बहुत ही ज्यादा सुभ होगा गुप्त नवरात्री में अगर एक रात भी आप यह पर्योग कर लेते हैं तो रोजगार से जुरी आपके केरियर से जुरी सारी बाधाय निश्ची तुरूप से समाप् रोज एक घी का दीपक जलाएं रोज आपको रात के समय में देवी के सामने घी का दीपक जलाना है अगर अखंड दीपक जल रहा हो तो फिर अलग से दीपक जलाने की जरुत नहीं है इसके बाद देवी को लाल फूलों की माला रपित करिए और रोज लाल फूल की माला अगर नहीं मिल पा रहा हो तो एक लाल फूल रोज देवी को रपित करें इसके बाद सिग्र बिवाह की प्राथना करें यह परयोग गुप्त नवरात्री में हर रात को करना है, हर रात में देवी के सामने एक दीपक जलाना है और रोज उनको लाल फुल की माला पहनाना है या एक लाल फुल उनके चर्णों में रखना है, उसके बाद देवी से प्रात्ना करनी है, आपका विवा जल्द से जल्द ह गुप्त नवरात्री में जितनी भी रात आपको यह परयोग कर सके उतनी रात करें, नो के नो रात आप कर सकते हैं, यह तो कम से कम आपको तीन दीन, तीन रात यह परयोग अबस ही करना चाहिए, इस से आपकी विवाह में जो भी समस्या आ रही है, वो समस्या दूर हो कि अपनी उम्र के बराबर लोंग ले लें, या एक सा आठ लोंग भी ले सकते हैं, अगर आपकी उम्र की बराबर आप लोंग लेना नहीं चाहते हैं, तो आप एक सा आठ लोंग ले सकते हैं, लाल धागे में इस लोंग को बांद करके आप एक माला बना लें, अपनी मनोका के बाद जब आपकी मनोकामनाः 6 महेने में पूरी हो जाती है तो इस माला को निकाल करके जल Croatia कर दे यह परियोग आप घुप्नारातरी ने किसी भी दन कर सकते हैं, दीन के समय भी कर सकते हैं, या रात के समय भी कर सकते हैं, लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, कि आपको जब भी आप ये परयोग करते हैं, तो एक ही मनोकामना बोलना है, आप दो तीन मनोकामना आपको नहीं बोलना है, सिर्फ एक मनोकामना बोलना है, तभी आपके मनोकामना पुर्ण होगी तो आज में आपको पताए कि गुप्त नवरात्री में आपको क्या करना है गुप्त नवरात्री और स्वान नवरात्री में क्या अंतर है पूजा बीधी क्या है और क्या खास आपको परयोग करना है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो किरप्या इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे समझों के साथ भी सेर करें, ताकि वो भी इस उपाय को करके अपने जीवन में धन की प्राप्ति कर सकते हैं, और सारे सुक को भी प्राप्त कर सकते हैं, अगर तो किरप्या इसे आप फेस्बूक पर भी फोलो करें, आज के लिए पसे इतना ही धन्यवाद.